हम लोगों में से बहुत सारे जब भी किन्हीं सफल या अमीर लोगों को देखते हैं तो सोचते हैं कि ऐसी शोहरत और सफलता हम लोग कभी नहीं प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि उन सफल लोगों के पास ऐसा कुछ है जो हमारे पास नहीं है। यह सोचकर हम बोलते हैं कि यह सब हमारी किस्मत में कहाँ है, उनके जैसी किस्मत मेरे को नहीं मिली। अगर मैं बोलूं कि आप वह सब प्राप्त कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं, तो क्या आप यकीन करेंगे? जी हाँ, आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। बस नीचे दी गई कुछ आदतें, हैबिट्स है जो आपको अपनानी है। ये वही आदतें हैं जो सुपर सक्सेसफुल लोगों की होती है। तो चलिए इन पावरफुल हैबिट्स को अपने जीवन का अंग बनाते हैं। एक, सफल व्यक्ति लगातार अभ्यास करते रहते हैं। सफल व्यक्ति दृढ़ता से सपनों पर डटे रहते हैं। जिन लोगों ने भी सफलता पाई है और वह जहां पर भी है, वह महज इत्तेफाक नहीं। उन्होंने एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगाया है, अपने सपनों को पाने की जिद पर डटे रहे हैं। हर उस चीज का अभ्यास किया है जो अपने सपनों तक पहुंचने के लिए जरूरी है। अपने फौलादी इरादों, चट्टानों सा धैर्य और कड़ी मेहनत से उन्होंने अपने सपनों को हकीकत में बदला है। आपके सपने भी आपका इंतजार कर रहे हैं, उन्हें पूरा करें, फोकट में समय बर्बाद ना करें। 2, सफल व्यक्ति वादे के पक्के होते हैं। सफल व्यक्ति अपने वादे पर डटे रहते हैं, चाहे वो खुद से वादा हो या दूसरों से, अपनी जबान के पक्के रहते हैं। किसी भी चीज को अगर आप नहीं कर सकते हैं तो ना कहना सीखें, क्योंकि आपने सारी दुनिया का ठेका नहीं ले रखा है। दूसरों से भी वही वादे करो जो आप पूरा कर सकते हैं। इससे आप एक लॉयल पर्सनालिटी बन जाएंगे। हर कोई आप पर भरोसा करने लग जाएगा। 3, सफल आदमी अपनी एनर्जी को फोकस रखते हैं। सफल आदमी जो भी करते हैं अच्छे से करते हैं। उनके पास लेजर जैसा फोकस होता है, इसलिए तो उनके चेहरे पर एक अलग ही आत्मविश्वास झलकता है। लेकिन हम लोग अपनी एनर्जी को फालतू के कामों में बर्बाद करते रहते हैं, जिससे जरूरी काम में पूरा फोकस नहीं रख पाते और उस काम में असफल हो जाते हैं। सारी एनर्जी एक चीज पर फोकस रखने से उस कार्य को करने की असीम क्षमता आ जाती है। फिर उस कार्य को सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए अपनी प्राथमिकताएं तय करें, उसी के अनुसार उनको अपना टाइम दे। 4, सफल लोग सकारात्मक वातावरण में रहते हैं।
सफल लोग ऐसे वातावरण में रहते हैं जिसमें उनका उत्साहवर्धन करने वाले, नई चीज़ों के लिए प्रेरित करने वाले लोग रहते हैं। अगर आपके पास भी ऐसे दोस्त हैं जो आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित नहीं करते हैं, हमेशा आपका समय खराब करते हैं, आपको नीचा गिराने की कोशिश करते हैं, तो आपको तुरंत उन्हें जहर के समान समझकर छोड़ देना चाहिए और सकारात्मक माहौल का निर्माण करना चाहिए, क्योंकि एक नकारात्मक माहौल में आप कभी भी सकारात्मक और रचनात्मक नहीं हो सकते हैं। 5। सफल लोग हमेशा नई चीजें सीखते रहते हैं। सफल लोग हर दिन कुछ नया सीखते रहते हैं जो उनके लक्ष्य के नज़दीक ले जाता है। इसलिए आप अपना कंफर्ट जोन छोड़कर नई जिंदगी जीने के लिए नई, इन सबसे आपको नए और रचनात्मक विचार मिलेंगे जिन्हें आप अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको अभी तक वो नहीं मिला जो आप चाहते हैं, तो आपको वो करना पड़ेगा जो आपने अभी तक नहीं किया। इसलिए आपको सीरियस होकर मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आपने ये आदतें अपना ली तो आपको सक्सेसफुल बनाने से कोई नहीं रोक सकता है।